ये जो 50 से 60,000 प्राइस पॉइंट होता है ना, ये इंडिया में बहुत ज्यादा पॉपुलर है, जिसके अंदर स्टूडेंट्स, वर्किंग प्रोफेशनल्स या स्मॉल बिजनेसेस वगैरह हो गए, जिसके अंदर वही मीटिंग्स लेनी है, वीडियो कॉल्स वगैरह हो गई, कंटेंट कंजम्पशन, डॉक्यूमेंट वाले काम, एंड इसी के अंदर सबसे बिगेस्ट डिमांड भाई अच्छी Battery भी चाहिए हमारे को, तो वो सारी चीजें एक लैपटॉप मिल जाए with a pretty great battery backup, तो वहां पे भैया स्नैपड्रैगन का नाम आ जाता है, जिसके अंदर हमारे पास जो लैपटॉप है Lenovo Ideapad Slim 3 59,990 का लैपटॉप है, उसके ऊपर कार्ड ऑफर, बैंक ऑफर वगैरह देख लेना जो भी है, विद स्नैपड्रैगन एक्स प्रोसेसर। अभी हमने थोड़े टाइम पहले हमने स्नैपड्रैगन एक्स एलीट वाले लैपटॉप्स भी करे थे, जिसके अंदर Lenovo Yoga Slim 7X, Dell का XPS, even VivoBook 16, अब वो बहुत ज्यादा महंगे हो रहे थे, तो भैया बजट में मसाला चाहिए क्या रहे वो भी ले लो। एंड यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा लैपटॉप मिल जाता है, साथ में 65 वॉट का पावर अडाप्टर मिलता है। पावर अडाप्टर मैं एक्सपेक्ट कर रहा था टाइप सी वाला होता, लेकिन यहाँ पे ना गोल पोर्ट वाला चार्जर है, जैसे थोड़ा ट्रेडिशनल टाइप का होता है, वो थोड़ा मेरे को सही नहीं लगा। एंड टिपिकल Lenovo IdeaPad वाली लुक है, यहाँ पे टॉप लिड मेटल की है, Lenovo की ब्रांडिंग है, बाकी पूरा लैपटॉप पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में है। यहाँ पे एक हाथ से लिड इसकी ओपन नहीं होगी, दूसरी उंगली आपको लगानी पड़ेगी। एंड मैक्सिमम पीछे 170 डिग्री तक ये चला जाता है। और अंदर से लैपटॉप हमारा कुछ ऐसा, एंड पीछे से हमारा कुछ लैपटॉप ऐसा, इसमें रबर ग्रिप्स एंड इनटेक के वेंट्स वगैरह हमारे को मिल जाएंगे। और जो Keyboard वाले एरिया का टेक्सचर है और जो बैक का टेक्सचर है वो डिफरेंट है यहाँ पे। और लैपटॉप ओवरऑल सॉलिड बिल्ड के साथ भी आता है। एंड यस, लाइट वेट है, 1.55 केजीज का लैपटॉप है। एंड अगर आप चार्जर भी इंक्लूड कर देते हो तो 2 केजीज वेट उठ जाता है, तो इतना ज्यादा हैवी लैपटॉप नहीं है, कंधे अंधे पर जोन डालेगा जिन यूजर्स को टारगेट करता है। और जो लैपटॉप की थिकनेस भी है वो 17.9 mm है, साथ में मिलिट्री स्टैंडर्ड 810H certified. गिरेगा विरेगा लैपटॉप को कुछ नहीं होगा, कुछ ज्यादा ही जोर से गिरा दिया था। और यहाँ पे स्क्रीन वॉबल कुछ इतना मिल जाता है, ज्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है। Keyboard फ्लेक्स नॉर्मल सा, टॉप लिड फ्लेक्स ना के बराबर। अब जरा तकनीकी बातें कर लेते हैं। बहुत लोगों के लिए ये जो स्नैपड्रैगन है नया वर्ड हो सकता है, because ज्यादातर लोगों ने इंटेल या एएमडी के लैपटॉप सुने होंगे। बेसिकली उनको x86 architecture वाले लैपटॉप बोलते हैं। These are ARM based laptop, जैसे मैकबुक होती है या इवन हमारे स्मार्टफोन्स होते हैं, ये आर्म बेस्ड डिवाइसेस होते हैं, बहुत ज्यादा पावर एफिशिएंट होती है। विंडोज में नहीं था, तो इन्होंने कहा भैया विंडोज में भी ले लो। अब शुरू से x86 architecture चल रहा था तो वो अच्छी कंप्यूटिंग पावर के साथ तो आता है, लेकिन वहां पे Battery बैकअप एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। स्नैपड्रैगन के साथ वो प्रॉब्लम नहीं आती क्योंकि ज्यादा पावर ड्रॉ नहीं करता ये। अब इनके अंदर भी इनके तीन प्रोसेसर आता है, स्नैपड्रैगन एक्स एलीट जिनके लैपटॉप्स मैं आपको पहले बता चुका हूं, फिर स्नैपड्रैगन एक्स प्लस, उसके अंदर भी हमने एक Lenovo का आइडिया पैड रिव्यू किया था कुछ टाइम पहले, एंड उसके बाद बिल्कुल बजट फ्रेंडली स्नैपड्रैगन एक्स जो इस वाले लैपटॉप के अंदर है। एंड स्नैपड्रैगन एक्स के साथ एक ASUS की वीवो भी करी थी कुछ दिन पहले, तो आप वो वाली वीडियो भी देख लेना इस वीडियो के बाद अगर आपको कुछ बाइंग चॉइस वगैरह बनानी है। अब बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की। इसके अंदर है Snapdragon X X one two six one double zero जो भी इसका मॉडल है, एट कोर्स एट थ्रेड्स का ये प्रोसेसर है। एंड जो इंटीग्रेटेड आईजीपीयू है वो क्वालकॉम का एड्रीनो जीपीयू मिलता है इसके अंदर, और क्वालकॉम हेक्सागन एनपीयू के साथ आता है अप टू 45 टॉप्स की पावर। इसको बेसिकली ट्रिलियन ऑपरेशंस पर सेकंड बोलते हैं, एआई की पावर को कैलकुलेट करने वाला है। एंड थिन एंड लाइट में इस प्राइस पॉइंट पे 45 टॉप्स के साथ एक लैपटॉप, जो कि एक अच्छी चीज है, जिसकी वजह से हमारा लैपटॉप Copilot प्लस सर्टिफाइड हो जाता है। उसकी बात अभी आगे करता हूं। साथ में हमारे को सिक्सटीन जीबी रैम मिलेगी ऑन बोर्ड, यानी कि आप अपग्रेड नहीं कर सकते। Eight four four eight mega transfer per second speed वाली, फाइव वन टू जीबी की जेन फोर एसएसडी है विद टू एसएसडी के स्लॉट्स, एक ऑक्यूपाइड है, फ्यूचर में अपग्रेड करनी हो आप अपग्रेड कर सकते हो, पर स्लॉट वन टीबी आराम से चला जाएगा। एंड स्टोरेज की रीड एंड राइट स्पीड भी हमारे को अच्छी मिलती है जेन फोर के हिसाब से, और कनेक्टिविटी में WiFi six E and Bluetooth version five point three, M S Office Home twenty twenty four life time के लिए स्टूडेंट्स, वर्किंग प्रोफेशनल्स, जो कि एक अच्छी चीज है। साथ में थ्री मंथ्स का एक्सबॉक्स गेम पास भी। अब लैपटॉप Copilot प्लस सर्टिफाइड तभी होगा जब उसके अंदर 45 प्लस टॉप्स का एनपीयू हो। अब Copilot प्लस के अपने फायदे हैं, जिसके अंदर आपको क्लिक टू डू फीचर मिल जाता है, just like circle to search, जैसे फोन में करते हैं वैसे यहाँ पे विंडोज बटन को प्रेस करके रखते हैं तो एक डॉट टाइप आ जाता है, और इंस्टेंटली टेक्स्ट वगैरह कॉपी करना हो, ट्रांसलेट कराना हो, समराइज कराना हो, एंड रिकॉल फीचर भी मिलता है, जिसके अंदर आप जो सिस्टम यूज कर रहे हो, आपने किस टाइम पे क्या यूज करा। कभी कभी होता है ना बंदा भूल जाता है, अरे यार एक शूज देखे थे वो समझ नहीं आ रहे, तो रिकॉल फीचर के थ्रू आपको कुछ भी सर्च करना हो, लाइक येलो शूज या कुछ एक्स वाई जेड कलर का बैग जो आप सर्फ करते करते देख रहे हो और आपको देखना है वो कौन सी वेबसाइट पे किस टाइम पे देखा था, तो वो आपका सिस्टम एक एक स्क्रीनशॉट ले रहा होता है बैकग्राउंड में आपके यूज करते हुए, तो वहां पे काफी काम आ जाता है। और Copilot प्लस के साथ साथ आपकी विंडोज की सर्च भी काफी इंप्रूव हो जाती है, जिसके अंदर आप फाइल्स तो सर्च कर ही सकते हो, साथ में सेटिंग्स हो गई या फिर कुछ डिस्क्राइब करके आपको बताना हो कि भाई ये दिक्कत है ऐसे करना है, तो उसके हिसाब से भी रिजल्ट्स मिलते हैं विंडोज के ही। और पेंट विद को क्रिएटर, जिसके अंदर कलाकारी कर सकते हो, किसी भी स्केच को पेंट को एक फिनिश्ड आर्ट में आप कन्वर्ट कर सकते हो रियल टाइम। मान लो जैसे कोई रफ स्केच बना दिया दो लोगों खड़े हुए और उसके बाद उसको एक प्रॉम्प्ट दे दिया, तो उससे आपकी काफी अच्छी आर्ट बन जाएगी। आप स्टिकर्स वगैरह भी बना सकते हो इसके अंदर। और एक्स्ट्रा एडिटिंग फीचर्स जैसे generative erase, fill, even image generation, लेकिन उसके लिए ऑफिस 365 का प्लान चाहिए होता है। और लाइव कैप्शन जिसके अंदर 21 लैंग्वेजेस का सपोर्ट है। इनिशियली जब हमने स्नैपड्रैगन के लैपटॉप टेस्ट करे थे तो इतना इंप्रूव नहीं था, अभी काफी इंप्रूव हो गया है। इंग्लिश कंटेंट देखते हो उसमें तो कोई दिक्कत आती नहीं है, इवन रीजनल कंटेंट देखते हो तो उसके अंदर समटाइम्स हिट एंड मिस होता है, बट यस वही बात है, एआई है, फ्यूचर के साथ स्टेबल हो जाएगा। और विंडोज स्टूडियो इफेक्ट्स के दबा के फीचर मिलते हैं, एक ऑटोमेटिक फ्रेम मिलता है जिसमें हम लेफ्ट राइट मूव करेंगे, हमारे साथ कैमरा मूव होता है। पोर्ट्रेट लाइट मिल जाता है अगर लाइटिंग अच्छी नहीं है उसको इंप्रूव करने के लिए। आई कॉन्टैक्ट जिसमें आपकी आईज थोड़ी सी बेटर रहती है at the time of meetings, background effects मिलते हैं एंड क्रिएटिव फिल्टर्स भी मिलते हैं। एक नॉर्मल विंडोज लैपटॉप से ज्यादा विंडोज स्टूडियो इफेक्ट्स मिलते हैं इस लैपटॉप के अंदर। अब जरा Performance में नजर डाल लेते हैं, सिंथेटिक बेंचमार्क स्टार्ट करते हैं। सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आप देख सकते हो, then we have Cinebench twenty twenty four और सीपीयू के लिए ही गीकबेंच सिक्स का बेंचमार्क हो गया। तो यहाँ पे सीपीयू के नंबर्स आपने देख लिए होंगे and we can't even compare x eighty six वाला laptop with an ARM laptop, क्योंकि इनके नंबर्स में डिफरेंस कम या ज्यादा हो सकता है, बट ऑप्टिमाइजेशन का डिफरेंस आ सकता है बिकॉज आर्किटेक्चर ही डिफरेंट है। तो यहाँ पे सीपीयू इंटेंसिव टास्क लाइक आप मल्टीटास्किंग कर रहे हो, जैसे हम टेस्ट करके देख रहे थे, हमने ब्राउजर खोला और बहुत सारे टैब खोल दिए साइड बाय साइड एंड उसके अलावा बहुत सारी एप्लीकेशंस भी खोल दी एंड ये लैपटॉप अच्छे से हैंडल कर जाता है, क्योंकि जिन यूजर्स के लिए लैपटॉप है मैं उसी हिसाब से टास्क करके देख रहा था। फिर जीपीयू के लिए गीकबेंच सिक्स का ओपन सीएल निकाला जो कि ठीक ठाक ही नंबर है। गीकबेंच का एआई वाला बेंचमार्क आप देख सकते हो जिसमें स्कोर भाई बहुत अच्छा है। और जैसे कि 45 टॉप्स का एनपीयू है, वैसे तो जिन यूजर्स को टारगेट करता है वो यूजुअली चैट जीपीटी या कोई भी एआई टूल हो गया वो ऑनलाइन ही यूज करते हैं, वेब बेस्ड यूज कर लिया कुछ भी है मेरे, लेकिन मेरा मन था इसके एनपीयू को थोड़ा टेस्ट किया जाए, तो हमने इसके अंदर एनीथिंग एलएलएम के अंदर Llama 3.2 billion parameter model locally run किया विदाउट इंटरनेट एंड काफी बढ़िया चल रहा था। और उसके अंदर हमारा एनपीयू भी यूज हो रहा था और ये एनपीयू हमारे कुछ Copilot प्लस के फीचर्स में भी काम करता है। तो अगर आप ऐसे किसी रिमोट एरिया में जाते हो यहाँ पे इंटरनेट वगैरह नहीं है, और आजकल तो भाई एआई को ऐसे हम घोट के पी चुके हैं, तो ऑफलाइन चलाना हो चला सकते हो, just a test. And cross mark का बेंचमार्क हो गया for day to day performance check करने के लिए। और प्रोडक्टिविटी के लिए Puget bench for DaVinci Resolve test किया, वन प्लस एंड फोटोशॉप का अच्छा निकल गया 7400 प्लस। तो उसके अंदर फोटोशॉप लाइटरूम आप अच्छे से यूज कर पाओगे, बड़ी से बड़ी प्रोजेक्ट फाइल भी हो, क्योंकि उनका नेटिव सपोर्ट है आर्म बेस्ड आर्किटेक्चर के लिए एंड हमने यूज करके देखा बढ़िया चल रहा था। तो देखो रियल लाइफ यूज केस के हिसाब चलते हैं। अगर स्टूडेंट हो, कोडिंग वगैरह करनी है, लाइक मोस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे C, C plus plus, H T M L, C S S, J S वगैरह, वो सब आप आराम से ला पाओगे। लेकिन कुछ एडवांस टूल्स जैसे गिट बैश, डॉकर, वो अभी प्रॉपरली नहीं चलते, ये मेरे कोडर फ्रेंड ने मुझे बताया है। <laughs> बाकी अगर आप कुछ स्पेसिफिक एक्सटेंशन या फ्रेमवर्क पे काम करो तो थोड़ी सी रिसर्च आप खुद कर लेना। एंड कोई भी कोडर मित्र है मेरा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन शेयर करें स्नैपड्रैगन के हिसाब से कोडिंग का क्या हिसाब किताब है, और लोगों के लिए हेल्प हो जाएगी। And normal day to day task हो गए, जैसे एक्स्ट्रा प्रोडक्टिव एप्लीकेशन चलानी है, जैसे हम नोशन यूज करते हैं, ब्राउजर आपने चला लिया, side by side Word, Excel, PowerPoint आप यूज कर रहे हो। और अगर आपके माइंड में एडिटिंग वगैरह आ रही है, एक तो प्रीमियर प्रो या फिल्मोरा का नेटिव सपोर्ट अभी नहीं आया, ऐप्स अभी डेवलपमेंट में है, लेकिन प्रिज्म एमुलेटर के थ्रू आप प्रीमियर प्रो चला सकते हो। एक दो लेयर की बेसिक एडिटिंग वगैरह अगर आपको करनी हो तो आप कर पाओगे। वैसे हाँ, जहां तक मेरे को लगता है इसका नेटिव सपोर्ट आने ही वाला है अब। और जैसे कि एडिटिंग की बात करें तो डाविंची रिजॉल्व का नेटिव सपोर्ट अब आर्म बेस्ड आर्किटेक्चर पे आ चुका है एंड वो प्रॉपर्ली काम करता है with all the AI features. And Blender का भी नेटिव सपोर्ट आ चुका है। वैसे एक वेबसाइट है works on W O A dot com करके, उसके ऊपर जाके आप देख सकते हो कौन कौन सी एप्लीकेशन आ चुकी है, कौन कौन सी कंपैटिबल है, एंड इवन गेम्स वगैरह भी आप चेक कर सकते हो। और best part about ARM based laptop इसके अंदर Battery पे और चार्जिंग पे सेम Performance हमारे को मिलती है। मतलब जिस प्राइस पॉइंट का लैपटॉप है, इसी प्राइस पॉइंट पे कोई एक्स एट्टी सिक्स वाला लैपटॉप लोगे तो उसके अंदर मामला ऊपर नीचे हो जाता है। एंड अब यहाँ पे गेमिंग की बात कर लेते हैं। आर्म बेस्ड लैपटॉप्स गेमर्स को टारगेट नहीं करते अभी के लिए, because अभी इनके ऊपर इतने गेम्स डेवलप ही नहीं हुए। जो भी एंटी चीट वाले गेम्स है जैसे वैलोरेंट वगैरह, वो तो वैसे ही चलते हैं। बाकी विंडोज वाले अगर आप गेम्स चलाओगे जो इमुलेशन के थ्रू चलते हैं, उसकी Performance इतनी अच्छी निकल के नहीं आती क्योंकि वो नेटिव सपोर्ट नहीं है। बट हाँ, नेटिवली फोर्टनाइट लॉन्च हो चुका है स्नैपड्रैगन के लिए और धीरे धीरे करके और गेम्स भी आ जाएंगे, तो फ्यूचर में ज्यादा सेंस बनाएगा टेस्ट वेस्ट करना। आप मैकबुक को देखो ना, उस पर अब जाके थोड़े बहुत गेम्स रिलीज हो रहे हैं। Then coming on to the ports, right side में USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाता है, एक full size SD card slot और एक पावर बटन। बाकी लेफ्ट साइड में पावर इनपुट का port, USB 3.2 Gen 1 type A port, HDMI 1.4 का पोर्ट जिसमें मैक्सिमम 4K 60 hertz तक आउटपुट ले सकते हो एंड 1440p 120 हर्ट्ज। उसके बाद अगर 1080p में जाओगे तो ज्यादा रिफ्रेश रेट भी। बहुत लोग मेरे से पूछते रहते हैं कि लैपटॉप के Display का रिफ्रेश रेट ऐसा है, एक्सटर्नल मॉनिटर में कितना ले पाऊंगा रिफ्रेश रेट, क्या कुछ है, तो वो सारा का सारा पोर्ट पे डिपेंड करता है और किस पोर्ट से कितना रिफ्रेश रेट, कितना रेजोल्यूशन है, उसका पूरा एक चार्ट है, वो आप देख सकते हो ऑनलाइन जाके, तो आपको आराम से मिल जाएगा। Then we have USB C 3.2 Gen 1 type A port जो पीडी को भी सपोर्ट करता है। 65 वॉट के चार्जर से आप लैपटॉप चार्ज कर सकते हो, साथ में Display आउटपुट भी and up to 4K 120 hertz तक जा रहा था आउटपुट उससे, और साथ में एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा। According to a thin and light laptop ports में कोई दिक्कत नहीं है। और ये हमारा 15 इंचेस के आसपास का लैपटॉप है, तो फुल साइज का Keyboard यहाँ पे मिल जाएगा, सिंगल कलर बैकलिट Keyboard है। एफ एन प्लस स्पेस से आप इसकी ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो लाइट की, और चलाने में वही है जैसे आइडिया पैड का Keyboard होता है, बढ़िया है टाइपिंग वगैरह एक्सपीरियंस। एंड नमपैड वगैरह यहाँ पे हमारे को मिल जाता है। और Trackpad का साइज भी अच्छा है, मतलब मल्टी जेस्चर वगैरह को सपोर्ट करता है, स्मूथ है चलने में, फुली क्लिकेबल वाला है। और राइट साइड में हमारे को फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, एकदम ऐसा उंगली लगा के फटाफट लॉग इन। और हर एक लेनोवो लैपटॉप की तरह एफ एन प्लस क्यू दबा के आप इसके Performance मोड्स को टॉगल भी कर सकते हो।
जस्ट अ प्रो टिप। और इसके अंदर 15.3 इंचेस की Display है, आईपीएस पैनल है एंटी ग्लेयर वाला, और WUXGA panel है 1200p वाला, 16:10 एस्पेक्ट रेशियो। रिफ्रेश रेट यहाँ पे 60 हर्ट्ज का है। वैसे तो इस प्राइस पॉइंट के लैपटॉप में सब में 60 हर्ट्ज ही मिलता है, बट मेरे हिसाब से 90 120 हर्ट्ज मिनिमम कर देना चाहिए for the better smoother experience. आपके क्या मानना है टाइम्स टाइम के साथ कमेंट करके जरूर बताना। एंड बेसिक कलर गैमेट के साथ आती है Display, 45% एनटीएससी वाली, बाकी एसआरजीबी वगैरह वैल्यूज आप अपने सामने देख सकते हो। और ब्राइटनेस ऑल टाइम 336 निट्स तक जाती है, जो कि ठीक है इंडोर वगैरह में जैसे आप यूज कर रहे हो, मूवीज वगैरह देख रहे हो या अपना ऑफिस वगैरह काम कर रहे हो, उसके हिसाब से Display बिल्कुल ठीक है। कलर करेक्शन अगर फोटोशॉप में करनी है वो कर सकते हो, कलर ग्रेडिंग वाली Display नहीं है। करेक्शन और ग्रेडिंग में फर्क होता है, एडिटर लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पे डे टू डे यूसेज में नो प्रॉब्लम। एंड मेरे को एक चीज समझ में नहीं आ रही, जब लेनोवो लॉक अपने 60,000 के लैपटॉप में 100% एसआरजीबी Display दे सकते हैं, तो Lenovo IdeaPad series में क्यों नहीं? लाइक इसमें भी अभी बेसिक कलर गैमेट Display, ये चीज मेरे को समझ में नहीं आती। मेरे हिसाब से तो 100% एसआरजीबी अब बेयर मिनिमम बेंचमार्क बन जाना चाहिए।
और ये है इसका Webcam एंड माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है भाई, अच्छी चीज। 1440p 30 FPS वाला Webcam है विद अ 5 मेगापिक्सल सेंसर। बाकी आपके थॉट्स है Webcam को लेके और इसकी माइक की क्वालिटी को लेके मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और सब्सक्राइब भी कर दो।
एंड इसके ऊपर हमारे को फिजिकल शटर भी मिल जाता है। अगर प्रिवेसी का बहुत ज्यादा ख्याल है आपको तो आप इसको बंद करके रख सकते हो। और दो दो वॉट के दो Speakers मिलते हैं टॉप फायरिंग वाले। एक सैंपल सुनो। मैं हैरान हूं, आइडिया पैड के आम वाले लैपटॉप में थोड़े कम स्पीकर लाउड मिलते हैं, इसके अच्छे खासे लाउड है। एंड साथ में डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट मिलता है, जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हो डॉल्बी एक्सेस एप्लीकेशन के अंदर। डिफरेंट डिफरेंट मोड्स मिल जाते हैं जो आपका लिसनिंग एक्सपीरियंस बेटर करेंगे ऑन हेडफोन्स या एक्सटर्नल स्पीकर। दो दो वॉट के दो स्टीरियो Speakers में इतना समझ में नहीं आता। Now coming on to the battery, 50 watt hour की Battery मिलती है। हम इसको टेस्ट करके देख रहे थे, जिसके अंदर स्क्रॉलिंग हो गई, जैसे अपना इंटरनेट वगैरह हो गया, यूट्यूब, सोशल मीडिया, गाने चल रहे हैं बैकग्राउंड में। वैसे हाँ, हमने इसको पावर एफिशिएंसी मोड पे सेट कर दिया था एंड ब्राइटनेस हमने कम कर दी थी, जैसे 50-60% के आसपास, जैसे ऑफिस यूजर चलाता है उसके अंदर 13 आवर्स का Battery बैकअप ये निकाल के देखेगा, जो कि काफी सही चीज है। बाकी आप हेडफोन लगा के चला रहे हो, आपकी ब्राइटनेस कम ज्यादा हो सकती है, आपके टास्क ऊपर नीचे हो सकते हैं। 10 से 15 घंटे का बैकअप कहीं नहीं गया। और 65 वॉट का चार्जर जो आता है साथ में 0 टू 50% 28 मिनट्स के आसपास में हो जाता है। फुल चार्ज होने में 1 आवर के आसपास लगता है, तो चार्जिंग स्पीड्स भी अच्छी है। तो Conclusion की बात कर लेते हैं। अगर आपका 60,000 के आसपास एक बजट है, आप day to day task, office वाले काम या जो जो मैं यूज केसेस बार बार वीडियो में बता रहा था उसके लिए आप एक लैपटॉप देख रहे हो, आप एक स्टूडेंट हो, आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, स्मॉल बिजनेस है आपका, और 50-60,000 रुपीज आपको खर्चने हैं, तो डेफिनेटली ये लैपटॉप चेकआउट कर सकते हो। और मेजर कंसर्न आपका Battery बैकअप है एंड साथ में Copilot प्लस सर्टिफाइड है, उसके क्या क्या फायदा है मैंने आपको वो बता दिए। बाकी स्नैपड्रैगन एक्स के साथ और लैपटॉप्स भी आ रहे हैं मार्केट में, हम और भी रिव्यू वगैरह करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा ज्यादा बेटर ओपिनियन हो जाएगा ज्यादा डिवाइसेस टेस्ट करने के बाद। आपके जो भी थॉट्स हैं कमेंट करके बताओ, आप कौन सा लैपटॉप यूज कर रहे हो वो भी बता सकते हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।